कुशिनगर इंटरनेस्टनल एरपोर्ट की ये सुविधा एक प्रकार से उनकी स्रध्धा को अरपित पुस्पांजली है भगवान बुद्ध के ज्ञान से लकर महा परी निर्वान तक ये संपूर्ण यात्रा का साक्षी ये क्षेत्र असीधे दुनिया से जुड़ गया है स्री लंकन एरलाइन्स की फ्राइट का क्रिशिनगर में उतर रहा इस पुन्य भूमी को नमन करने की तरह है इस फ्राइट से स्री लंका से आए अतीप पूजनिय महासंग और अन्य महानुभाव आज कुछी नगर बड़े गर्व के साथ आपका स्वागत करता है आज एक सुखत सहियोग ये भी है कि आज महर्थी वालमिकी जी की जैन्ती है भगवान महर्थी वालमिकी जी की प्रेणा से आज देश सब का साथ लेकर सब के प्रयास से सब का विकास कर रहा है साथियों कुछी नगर का ये इंटरनेशनल एएरपोर्ट दसकों की आशाओं और अपक्षाओं का परणाम है मेरी खुशी आज दोहरी है अध्याद्मिक आत्रा के जिग्यासु के रूप में मन में संतोष का भाव है और पुर्वांचल छेत्र के प्रतिनिती के रूप में भी ये एक कमिट्मेंट पूरा होने की गड़ी भी है कुशिनगर के लोगों को यूपी के लोगों को पुर्वाणचल पुर्वी भारत के लोगों को दुनिया भर में भगवान बुद्ध के अनुवाईयों को कुशिनगर इंटरनेशनल एरपोर्ट के लिए बहुत बहुत बधाई साथियों भगवान बुद्ध से जुड़े स्थानों को विच्छित करने के लिए बहतर कनेक्टिविटी के लिए स्रध्धालों की सुविधा के निर्माण पर भारत द्वारा आज विशेज द्यान दिया जा रहा है कुशिनगर का विकास यूपी सरकार और केंद्र सरकार की प्राप्पिताओं में है बगवान बुद्ध की जन्मस्तिली लुमिनी यहां से बहुत दूर नहीं है अभी जोतिरा दित्यजिन इसका काफी वर्णन किया है लेकिन फिर भी मैं उसका पुंद्रावतन इसलिए करना चाहता हूँ कि देश के हर कौने में एक शेत्र का ये सेंटर पॉइंट कैसे हैं ये हम आसानी से समझ पाएं कपिल वस्तु भी बिलकुल पासमे ही है बगवान बुद्ध ने जहां पहला उपदेश दिया वो सारनात की भूमी भी सो डाइसो किलोमेटर के दायरे में आ जाती है जहां गुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ वो बोद गया भी कुछी गंटों की तुरी पर है ऐसे में एक शेत्र सिर्फ भारत के ही बवद अनिवाईयों के लिए ही नहीं बलकि स्री लंका, थाइलेंड, सिंगापोर, लाओस, कंबोडिया, जपान, कोरिया ऐसे अनेकों देशों के नागरिकों के लिए भी एक बहुत बड़ा स्रद्धा का और आकर्शन का केंद्र मनने जा रहा है भाई और बहनों कुषिन अगर इंटरनेशनल एरपोर्ट सिर्फ एर कनेक्टिविटी का ही एक माध्यम नहीं बनेगा बलकि इसके बनने से किसान हो, पशुपालक हो, दुकानदार हो, स्रमीक हो, यहां के उद्यमी हो, सभी को इसका सीधा सीधा लाब मिलता ही है, इससे व्यापार, कारोभार का एक पूरा इकोसिस्टिम या विक्सित होगा सबसे ज़्यादा लाब यहां के टूरिजम को, ट्रैवेल ट्रैक्सी वालों को, होटल रेस्टरॉन जैसे, छोटे बोटे बिजनेस वालों को भी होने वाला है इससे इस खेत्र के युवाव के लिए रोजगार के भी अनेक नए आउसर बनेंगे भाई और बहनों, परियतन का कोई भी स्वरूप हो, आस्ता के लिए आनन्द के लिए आधुनिक इंफ्रास्रेक्टर इसके लिए बहुत जादा जरूरी है यह उसकी पूर्वशरत है, इंफ्रास्रेक्टर, रेल, रोड, एरवेज, वाटरवेज, इंफ्रास्रेक्टर का यह पूरा स्ट्रेक्टर उसके साथ साथ, होटल, होस्पिटल, इंटरनेट, मुबाइल कनेक्टिमिटी का इंफ्रास्रेक्टर, सफाई व्यवस्ता का, सीवेज की इंट्रेक्ट्रेक्ट्मेंट का प्लान, यह भी अपने आप एक वही इंफ्रास्रेक्टर है साथ परियावरान स्विस्तिनिस्टित करने वाली रिन्योबल एनर्जी का यह सभी आपस में एक दुसरे के साथ जुड़े उपिये हैं कहीं भी तूरिजम बढ़ाने के लिए इन सभी पर एक साथ काम करना जरूरी है और आज इकीस्व दृदिका भारत इसी एप्रोच के साथ आगे बढ़ रहा है तूरिजम के खेत्र में अब एक नया पहलू पी जुड़ गया है वैक्सिनेशन की भारत की तेज गती से प्रगती दुनिया के लिए एक विश्वास पैदा करेगी तो अगर टुरिस्ट के रूप में भारत जाना है किसी कामकाद से भारत जाना है तो भारत व्यापक रूप से वैक्सिनेटेड है और इसलिए वैक्सिनेटेड कंट्री के नाते भी दुनिया के टुरिस्टों के लिए एक आश्वस्त व्यवस्ता ये भी उनके लिए कारण बन सकता है इसमें भी बीते वर्षों में एर कनेक्टिविटी को देश ने उन लोगों तक उन छेत्रों तक पहुंचाने पर जोर दिया गया है जिन्नों ने कभी इसके बारे में सोचा भी नहीं था इसी लक्ष के साथ शुरू की गई उडान योजना को चार साल पूरे होने आ रहे हैं उडान योजना के हट बीते सालों में 900 से अधिक नए रूट्स को स्विक्रूती दी जा चुकी है इनी में से 350 से अधिक पर हवाई सेवा शुरू भी हो चुकी है 50 से अधिक नए एरपोर्ट या जो पहले सेवा में नहीं थे उनको चालू किया जा चुका है आने वाले तिन चार सालों में कोशिच ये हैं कि देश में 200 से अधिक एरपोर्ट हैलिपोर्ट और सी प्लेन की सेवा देने वाले वाटर ड्रॉम का नेटवर्ग भी देश में तैयार हो आप और हम इस बात के साक्षी हैं कि बढ़ती हुई इन सुविधाओं के बीच अब एरपोर्ट पर भारत का सामान्य मानवी ज़्यादा दिखने लगा है मजणबर के जादा से जादा लोग अब हवाई सेवा का लाब लेने लगे उड़ान योजना के तहट यहां उत्तर पुदेश में भी कनेक्टिविटी लगातार बढ़ रही है यूपी में नए एरपोर्ट इससे फ्लाइट हो चुकी है आठ एरपोर्ट से तो फ्लाइट शुरू हो चुकी है आठ या नव नव इसके ताद नव एन आठ हो चुकी है आज नव भी लखनव वारानसी और कुशिनगर के बार जेवर भी इंटरनेस्टल आएरपोर्ट पर तेजी से काम चल रहा है इसके अतिरिक अयोध्या अलिगड आजमगड चित्रकूर्ट मुरादावार और सावस्ति में भी नए एरपोर्ट पर काम चल रहा है यानि एक प्रकार से यूपी के अलग-अलग अंचलों में हवाई मार्च से कनेक्टिविटी बहुत जल्द बहुत मजबूत हो जाएगी मुझे ये भी जानकारी दी गई है कि अगले कुछ सक्ता में दिल्ली और कुशिनगर के बीच स्पाइस जेट द्वारा सीधी उड़ान शुरू किया जा रही है और जोतिरा विज्जी ने और भी कुछ डेस्पिशन बता दिये हैं इससे गरेलू यांत्रियों को स्रफ धालूं को बहुत सुविदा होने जा रही है साथियों देश का एविएशन सेक्टर प्रफेशनली चले सुविदा और सुरक्षा को प्राठ्विक्ता मिले इसके लिए हाल में एर इंडिया से जुड़ा बड़ा कदम देश ने उठाया है ये कदम भारत के एविएशन सेक्टर को नई उर्जा देगा ऐसा ही एक बड़ा रिफार्म डिफेंस एर स्पेस को सिविल योज के लिए खोलने से जुड़ा हुआ है इस फैसले से बहुत सारे एर रूट पर हवाई आत्रा की दुरी कम हुई है समय कम हुआ है भारत के युवाओं को यही बहतर ट्रेनिंग मिले इसके लिए देश के पाँच एरपोर्ट में आठ नई फ्लाइंग एकेडेमिस थापित करने की भी प्रक्रिया शुरू की गई ट्रेनिंग के लिए एरपोर्ट के उप्योग से जुड़े नियम को भी सरल किया गया है भारत वारा हाल में बनाई गई ड्रॉन निती भी देश में कृषी से लेकर स्वास्ता तक डिजास्टरन मैनेमेंट से लेकर के डिफेंस तक जीवन को बदलने वाली है ड्रोन की मैनिफेक्टरिंग से लेकर ड्रोन फ्लाइंग से जुड़ा ट्रेन मैनपावर तयार करने के लिए अब भारत में पूरा एक एकोसिस्टिम विक्सित किया जा रहा है ये सारी योजना, सारी नीतियां तेजी से आगे बड़े किसी तरह की कोई रुकावट ना आए इसके लिए हाल ही में पी-एम, गतिशक्ती, नेशनल, मास्टर प्रांट भी लांच किया गया इससे गवर्नेस में तो सुधार आएगा ही ये भी सुनिस्चित किया जाएगा कि सडक हो, रेल हो, हवाई जहाज हो ये एक दुसरे को सपोर्ट करें एक दुसरे की छमता बढ़ाएं भारत में हो रहे इन निरंतर रिफॉर्म्स का ही परणाम है कि भारतिय सिवियल एविशन सेक्टर में एक हजार नए विमान जुड़ने का अनुमान लगाया गया है साथियों, आजादी के अमरित काल में भारत का एविशन सेक्टर राश की गती और राश के प्रगती का प्रतीग बनेगा उत्तर प्रदेश की उर्जा उसमें शामिल होगी इसी कामना के साथ एक बार इंट्रनेशनल एड़पोर्ड के लिए मैं आप सब को दुनिया भर के बद्ध के अनुमाई देशों के नागरिकों को बहुत बहुत बद्धाई देता हूँ यहां से मैं देश और दुनिया से आए बहुत बिच्शों से अर्षिदवार लेने जाऊंगा और फिर यूपी के इंफर्सेक्टर के अनेक और प्रोजेक्ट का लोपान करने का भी लोपान का है कि मुझे सवभागे मिलेगा फिर एक मार आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद